जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, संतान सप्तमी का व्रत भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि को मनाई जाती है। इसे मुक्ताभरण सप्तमी या lalita saptami भी कहा जाता है। यह व्रत विशेष रूप से संतान प्राप्ति, संतान रक्षा और संतान की उन्नति के लिए किया जाता है। santan saptami vrat में भगवान शिव एवं माता पार्वती जी की पूजा की जाती है और भगवान शिव और माता पार्वती से अपने संतान की लंबी आयु, सुख शांति एवं समृद्धि की कामना की जाती है। यह व्रत महिला एवं पुरुष अर्थात माता-पिता दोनों मिलकर संतान के सुख के लिए रखते हैं। चलिए अब बात करते हैं इसकी पूजा विधि के बारे में। तो आपको बता दें, इस व्रत को करने वाली माता को प्रातःकाल उठकर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र धारण करने चाहिए। इसके बाद प्रातःकाल में ही श्री हरि विष्णु और भगवान शिव जी की पूजा अर्चना करनी चाहिए और santan saptami vrat का संकल्प लेना चाहिए। इस व्रत की पूजा दोपहर तक पूरी कर ली जाए तो अच्छा माना जाता है, इसलिए दोपहर तक निराहार व्रत किया जाता है। इसके बाद पूजा स्थल को साफ सुथरा करके गंगा जल छिड़क कर शुद्ध करें। फिर चौक बनाकर उस पर लकड़ी की चौकी या पटा रखें। इस पर लाल वस्त्र बिछाकर उसके ऊपर भगवान शिव और माता पार्वती जी की प्रतिमा स्थापित करें। फिर अक्षत रोली, फल फूल नैवेद्य में सात मीठी पूड़ी या पुए को केले के पत्ते में बांधकर पूजा में रखा जाता है। तत्पश्चात धूप दीप जलाकर भगवान शिव और माता पार्वती जी की पूजा करनी चाहिए। इसके बाद भगवान के सम्मुख सूती धागा रखें, जिसमें सात गांठें लगानी चाहिए। इस धागे को पूजा के बाद स्वयं के हाथों में बांधें और भगवान शंकर से अपनी संतान के उज्जवल भविष्य की कामना करें। कुछ महिलाएं चांदी या सोने की चूड़ी या अंगूठी बनवाती हैं। पूजा करने के बाद santan saptami vrat की कथा पढ़नी चाहिए। व्रत खोलते समय पूजा में रखी हुई सात पूड़ी ही खानी चाहिए। ऐसा करने से संतान को लंबी आयु और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। चलिए अब बात करते हैं santan saptami 2020 के लिए शुभ मुहूर्त क्या है। तो आपको बता दें, साल 2020 में संतान सप्तमी का पर्व 25 अगस्त 2020 दिन मंगलवार को मनाया जाएगा और सप्तमी तिथि की शुरुआत 24 अगस्त 2020 की दोपहर दो बजकर इकतीस मिनट पर हो जाएगी और सप्तमी तिथि की समाप्ति 25 अगस्त 2020 को दोपहर बारह बजकर इक्कीस मिनट तक रहेगी।
आपको पता ही होगा कि संतान सप्तमी की पूजा मध्याह्न काल में करना बेहद शुभ होता है, इसलिए आप इसकी पूजा अभिजीत मुहूर्त में कर सकते हैं। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक रहेगा, या दूसरा विजय मुहूर्त पे भी आप संतान सप्तमी की पूजा कर सकते हैं। 25 अगस्त को विजय मुहूर्त दोपहर दो बजकर इकतीस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर बाईस मिनट तक रहेगा। आप इन दोनों शुभ मुहूर्त में पूजा संपन्न कर लें तो बेहद अच्छा रहेगा। चलिए अब बात करते हैं उस समय की जिस समय आपको संतान सप्तमी की पूजा भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। तो आपको बता दें कि राहु काल में कोई भी शुभ काम करना बेहद अशुभ माना जाता है, इसलिए राहु काल में आप पूजा भूल कर भी ना करें। 25 अगस्त को राहु काल दोपहर तीन बजकर पैंतीस मिनट से लेकर शाम पाँच बजकर दस मिनट तक रहेगा, तो आप इस दौरान भूल कर भी संतान सप्तमी की पूजा ना करें। चलिए अब बात करते हैं santan saptami vrat के पारण की। तो आपको बता दें, व्रत का पारण आपको सूर्यास्त से पहले कर लेना चाहिए। तो आपको बता दें, 25 अगस्त को सूर्यास्त शाम छः बजकर छियालीस मिनट पर होगा, इसलिए आप व्रत का पारण सूर्यास्त से पहले यानी शाम छः बजकर छियालीस मिनट से पहले कर लें तो अच्छा रहेगा। ध्यान रखें कि व्रत को खोलते समय आप उन्हीं पुए और पूड़ी का इस्तेमाल करें जो आपने भगवान को प्रसाद चढ़ाया हो। उन्हीं पुए को खाकर आप अपना व्रत खोलें और हो सके तो इस दिन आप फलाहार करें, नमक ना खाएं। अगले दिन ही सुबह स्नान करके पूजा करने के बाद आप भोजन ग्रहण करें तो अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।